Welcome to WAP Institution, an international brand of software engineering education.
Hello students, ये सी लैंग्वेज का चैप्टर 24 है। चैनल अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कीजिए। इस वीडियो में हमें comparison operators के बारे में पढ़ना है। इससे पहले आपने अर्थमेटिक और असाइनमेंट operators के बारे में पढ़ा। comparison operators का इस्तेमाल तुलना करने के लिए किया जाता है, जैसे equal to, not equal to, less than, greater than, less than equal to, greater than equal to. Generally इतने सारे operators comparison operators के अंतर्गत आते हैं। comparison operators को सही से समझने के लिए आपको बुलियन के बारे में समझना होगा। अगर क्वेश्चन हो एग्जाम में आपसे बुलियन क्या है तो आप आंसर के रूप में राइट कर सकते हो boolean is a data type. Okay, अब जनरली डेटा टाइप तो पढ़ा है आपने सी लैंग्वेज में। क्या होता है डेटा टाइप? जो हमारे डेटाओं के प्रकार को बताता है उसे डेटा टाइप कहा जाता है। जैसे ये वन टू थ्री एक इंटीजर नंबर है तो इस डेटा का प्रकार क्या होगा? इंट। यानी कि इस डेटा को अगर हम सी लैंग्वेज में किसी वेरिएबल में रखेंगे तो उसके पहले डेटा टाइप डिक्लेयर होगा इंट। वैसे ही अगर कोई डिसमल नंबर है कुछ इस प्रकार से, तो इसे अगर आप किसी वेरिएबल में रखोगे तो उसका डेटा टाइप क्या होगा? फ्लोट। तो डेटाओं के प्रकार के अकॉर्डिंग आप डेटा टाइप इस्तेमाल करते हो। वैसे ही जब आप comparison operators का इस्तेमाल करोगे किसी भी comparison operators का, तो ये रिजल्ट के रूप में आपको या तो ट्रू रिटर्न करेंगे या तो फॉल्स, डिपेंड करता है आपने क्या कंपैरिजन किया। मान लीजिए आपने ऐसे कंपैरिजन किया five is not equal to five, तो ये क्या रिटर्न करेगा आपको? फॉल्स, क्योंकि ये इक्वेशन तो गलत हो गया। ऑलरेडी फाइव फाइव के तो बराबर है, लेकिन हमने इस्तेमाल किया five is not equal to five. तो जब आप दो डेटाओं के बीच में comparison operators का इस्तेमाल करोगे तो आउटपुट के रूप में या तो वो ट्रू रिटर्न करेगा नहीं तो फॉल्स। और यही ट्रू और फॉल्स बुलियन डेटा टाइप के अंतर्गत आते हैं। यानी कि अगर comparison ऑपरेटर का इस्तेमाल करते वक्त आउटपुट ट्रू या फॉल्स में से कुछ भी आएगा तो हम वहाँ पे कहेंगे कि जो रिजल्ट आया उस रिजल्ट का डेटा टाइप है बुलियन। ओके, तो जिस तरह से आप इंट डेटा टाइप डिक्लेयर करते हो वेरिएबल के पहले, फ्लोट डिक्लेयर करते हो किसी वेरिएबल के पहले, वैसे ही बुलियन आप डिक्लेयर नहीं कर सकते हो। डिफ़ॉल्ट रूप से आप मान के चलोगे कि comparison ऑपरेटर अगर ट्रू या फॉल्स रिटर्न करता है तो उसका डेटा टाइप बुलियन होगा। तो ट्रू की जगह वन भी आ सकता है और फॉल्स की जगह जीरो। बात एक ही है, ट्रू को नंबर के फॉर्म में वन के नाम से जाना जाता है और फॉल्स को नंबर के फॉर्म में जीरो के नाम से जाना जाता है। तो इनका भी डेटा टाइप आपका बुलियन होगा। अब देखिए कैसे इस्तेमाल करेंगे। अभी आप बेसिक उपयोग करना सीखोगे।
जब कंडीशन नाम का एक चैप्टर पढ़ेंगे सी लैंग्वेज में तो वहाँ पे comparison operators का इस्तेमाल बड़े पैमाने पे होगा। तो मेनली वहाँ पे आप ज़्यादा वर्क कर पाओगे comparison ऑपरेटर के माध्यम से। देखिए मैंने यहाँ पे कंपैरिजन किया, क्या 16 16 के इक्वल है? अगर इक्वल होगा तो उसका जो रिजल्ट आएगा वो एक्स में जाएगा। टेस्टिंग कीजिए, देखिए प्रिंट एफ के अंदर मैंने परसेंट डी रखा और फिर यहाँ पे एक्स को ऐसे राइट करता हूँ। रन कीजिए, ट्रू है तो देखिए ट्रू के लिए क्या रिजल्ट आया, वन। अगर मैं यहाँ पे is not equal to operator का इस्तेमाल करूँ तो ये तो गलत हो गया। रन करके टेस्ट कीजिए, देखिए जीरो आया। तो वन को कहा जाता है ट्रू समझने के लिए और जीरो को कहा जाता है फॉल्स। अगर आप यहाँ पे राइट करते हो सिक्सटीन लेस देन सिक्सटीन, क्या होगा? ये भी गलत है, रन करेंगे तो जीरो आएगा। लेकिन अगर हम यहाँ पे डिफाइन कर दे टेन लेस देन सिक्सटीन तो ये तो सही है, इस केस में क्या रिजल्ट आएगा, वन। वैसे ही यहाँ पे हम ग्रेटर देन का इस्तेमाल कर सकते तो ये चेक करेगा कि क्या दस सिक्सटीन से बड़ा है। अगर बड़ा सच में होगा तो वन जाएगा इसमें, नहीं होगा तो इसमें जीरो जाएगा। अब यहाँ देखिए लेस देन और इक्वल ऑपरेटर या ग्रेटर देन इक्वल ऑपरेटर का मतलब क्या हुआ। मान लीजिए आपने यहाँ पे दिया ग्रेटर देन इक्वल, तो ये दोनों को चेक करेगा क्या टेन सोलह से बड़ा है या क्या टेन सोलह के बराबर है। दोनों में से अगर कुछ भी ट्रू हुआ तो उस केस में वन जाएगा, अगर नहीं हुआ तो उस केस में जीरो जाएगा। रन कीजिए, देखिए जीरो आया, क्योंकि अगर हम कंपैरिजन करें कि क्या दस सोलह से बड़ा है तो उस केस में भी फॉल्स है, या दस सोलह के बराबर है तो उस केस में भी फॉल्स है, यानी दोनों केस में ये फॉल्स था इसीलिए इसमें गया जीरो। अगर किसी भी केस में ट्रू होता तो इसमें जाता वन। ओके, तो अभी इसी कॉमन से चीज़ का प्रैक्टिस करना है आपको ट्रू और फॉल्स का। कंडीशन का चैप्टर जब आप पढ़ोगे तो उसमें आप इसको बड़े पैमाने पे इस्तेमाल कर पाओगे। वैसे एक चीज़ यहाँ पे देख लीजिए, comparison ऑपरेटर को एक और नाम से जाना जाता है relational operator. हो सकता है एग्जाम में comparison operators की जगह relational operator लिखा गया हो। अगर वीडियो समझ में आए तो लाइक कीजिए और playlist में जाएंगे तो और भी बेनिफिशियल playlist आपको दिखेंगे जहां से आप वेब डेवलपमेंट वगैरह ईजिली सीख पाओगे। वैसे अगर आप सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट की ट्रेनिंग चाहते हो तो WAP Institute की ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करके हमारे ऑनलाइन software engineering classes के बारे में सारी जानकारी को प्राप्त करेंगे। बेहतर जानकारी के लिए आप हमारे सेल्स टीम को कॉल करें। WAP Institute के वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।